हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम ब्याज निकालना सीखेंगे। फ्रेंड्स देखिए, हम ब्याज जैसे है किस प्रकार से निकालते हैं। फ्रेंड्स, यदि हम गांव में किसी से पैसा उधार लेते हैं तो उसको हम महीने में चुकाते हैं, तो उसमें हम किस प्रकार से ब्याज चुकाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे यदि हम बैंक से कोई पैसा उधार लेते हैं तो बैंक में किस प्रकार से ब्याज निकाला जाता है, यहाँ पे दोनों विधियों को देखेंगे और समझेंगे। फ्रेंड्स, जैसे यहाँ मान लीजिए कि आपने रोहन से एक हज़ार रुपया उधार लिया, तो रोहन क्या कहेगा कि भाई एक हज़ार रुपया हम आपको देंगे, लेकिन आपसे हम प्रति माह कितना पाँच प्रतिशत की दर से हम ब्याज लेंगे, ठीक है। और यहाँ प्रति माह आपसे ब्याज लेंगे। और आपने क्या कहा कि भाई हमको दो माह के लिए, कितने माह के लिए, यहाँ पे लिख ली दो माह, यानी कि दो माह के लिए भाई हमको पैसे उधार चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप ब्याज निकालेंगे कैसे? देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले लिखेंगे ब्याज। दोनों विधियों को समझिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पे कैसे निकाला जाता है। यहाँ पे लिखेंगे मूलधन गुणे दर गुणे समय और प्रति सौ, ठीक। देखिए अब ब्याज निकालना है फ्रेंड्स, जो धन आप किसी व्यक्ति से ले रहे हैं उधार, उसको मूलधन कहते हैं। तो मूलधन की जगह आप कितना लिखेंगे, एक हज़ार गुणे दर। आप पे वो वो व्यक्ति कितना आप कहाँ दर दे रहा है, देखिए प्रतिशत में जो लिखा रहता है वो दर होता है, तो दर के जगह पे पाँच लिखेंगे। आपने कितने माह के लिए उधार लिया धन, दो माह के लिए, तो दो यहाँ पे लिखेंगे और बटा के सौ कर लेंगे, ठीक। देखिए एक जीरो से एक जीरो कटे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच दूना के दस, दस का दस में करेंगे सौ रुपया, यानी कि आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, सौ रुपया आपका ब्याज हो जाएगा। यानी कि आपने एक हज़ार रुपया लिया, उस पर आपको सौ रुपया ब्याज देना पड़ेगा। तो आप उस व्यक्ति को कितना रुपया वापस करेंगे, तो फ्रेंड्स देखिए जब आप वापस करेंगे तो एक हज़ार रुपया ये होगा, ठीक है, साथ में एक हज़ार रुपया तो ये देंगे ही, और उसके साथ में जो सौ रुपया ब्याज आ रहा है आपका दो माह का, उसको आप जोड़ लेंगे तो आपका कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, ग्यारह सौ रुपया। यानी कि दो माह के बाद आप उस व्यक्ति को ग्यारह सौ रुपया वापस करेंगे। तो फ्रेंड्स ये गांव में जो उधार लिया जाता है धन, इस प्रकार से निकालते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं बैंक में कैसे लिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे आप बैंक गए, बैंक से आपने कहा कहा कि भाई हमको पाँच हज़ार रुपया उधार चाहिए, तो बैंक तो आपको पाँच हज़ार रुपया देगा, लेकिन आपसे कहेगा कि भाई देखिए हम पाँच हज़ार रुपया देंगे, लेकिन आपसे हम दस प्रतिशत का दर से हम ब्याज लेंगे। तो आपने कहा कि ठीक है भाई, हम दस प्रतिशत का ब्याज देंगे। तो आपने बैंक पूछेगा भाई कितने दिन के लिए चाहिए, तो उसने कहा कि आपको आप हम पाँच वर्ष के लिए चाहिए। कितने वर्ष के लिए? पाँच वर्ष के लिए ब्याज। तो देखिए फ्रेंड्स, बस यहाँ पे आप सीखिएगा, जो बैंक उधार देती है वर्षों में देती है, ठीक है, और जो गांव से ब्याज लिया जाता है ये माह में, यानी कि कितने माह के लिए लिया जाता है उसके हिसाब से यहाँ कैलकुलेट करते हैं, और यहाँ पे वर्ष में, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब इसको निकालना है तो कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे लिखेंगे ब्याज, यहाँ पे लिखेंगे मूलधन, दर गुणे समय बटा के सौ कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, जो बैंक आपको उधार देगा वो आपका मूलधन होगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, पाँच हज़ार रुपया। बैंक बैंक ने दर कितना लगाया आप पे, दस प्रतिशत, यानी कि दस प्रतिशत देना पड़ेगा। कितने वर्ष के लिए आपने उधार लिया, पाँच वर्ष के लिए, तो यहाँ पे पाँच लिख लेंगे और बटा के कितना है, सौ, ठीक। देखिए ये एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, आप गुणा कर लीजिए। देखिए पचास पच्चीस, एक जीरो यहाँ पे, एक जीरो यहाँ पे, यानी कि पच्चीस सौ रुपया क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका पाँच वर्ष का ब्याज होगा, यानी कि आपको पच्चीस रुपये पच्चीस सौ रुपया ब्याज देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आप बैंक को पाँच वर्ष के बाद कितना रुपया वापस करेंगे, देखिए आप तो मूलधन देंगे, मूलधन के साथ आपको ब्याज देना पड़ेगा, तो दोनों का आपस में जोड़ लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जोड़ लेते हैं, देखिए पाँच हज़ार ये हुआ और पच्चीस सौ रुपया यहाँ पे ये जोड़ लीजिए। अब जोड़िए चलिए, देखिए जीरो होगा, जीरो होगा, पाँच होगा, पाँच दो सात, यानी कि पचहत्तर सौ रुपया आपको पाँच वर्ष के बाद बैंक को वापस करना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं और उसको समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले गांव वाला समझते हैं, फिर इसके बाद बैंक वाला एक एग्जाम्पल दोनों साथ में देखेंगे। फ्रेंड्स गांव में देखिए देखते हैं, जैसे यहाँ पे देखेंगे कि राम, राम क्या कहा कि राम गया मोहन के पास, ठीक है, राम मोहन के पास गया और मोहन से राम ने कहा कि भाई हमको दस हज़ार रुपया दे दो। तो दस हज़ार रुपया ये कहा कि दस रुपया तो देंगे, लेकिन हमको भाई चार प्रतिशत की दर से हमको ब्याज चाहिए। तो राम तैयार हो गया कि चलो भाई हमको ज़रूरत है, दस हज़ार रुपया दे दीजिए आप, हम चार प्रतिशत का ब्याज देंगे। तो मोहन पूछा भाई कितने दिन के लिए चाहिए या कितने महीने के लिए चाहिए, तो राम कहा कि हमको दो महीने के लिए दे दीजिए। उसने कहा कि ठीक है हम दे देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पहले ब्याज निकालेंगे, फिर इसके बाद आप यानी कि राम मोहन को कितना रुपया वापस करेगा दो महीने के बाद, आपको निकालना है। कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे पहले ब्याज लिखेंगे। ब्याज लिखने के बाद देखिए यहाँ मूलधन, पहले यहाँ पे मूलधन लिखेंगे, मूलधन का आपस में गुणा करेंगे किसमें, चार में, चार प्रतिशत में। कितने महीने के लिए आपने, दो महीने के लिए, ठीक है। यहाँ प्रतिशत का चिन्ह हटाने के लिए सौ कर लेंगे।
जीरो से एक जीरो काट लीजिए, एक जीरो से एक जीरो, अब गुणा कर लीजिए, चार दूना के आठ होगा, यहाँ पे दो जीरो, यानी कि दो महीने बाद आठ सौ रुपया आपका ब्याज हो गया। तो राम मोहन को कितना रुपया टोटल वापस करेगा? देखिए फ्रेंड्स, ये एक हज़ार मतलब दस हज़ार रुपया तो ये वापस करेगा, इसके साथ में मोहन अरे राम क्या करेगा, मोहन को आठ सौ रुपया ब्याज देगा। तो टोटल राम, देखिए यहाँ पे टोटल राम कितना रुपया वापस करेगा, तो यहाँ पे दस हज़ार तो ये है, दस हज़ार इसको लिखिए, इसके साथ में आपका आठ सौ रुपया ये हो जाएगा। आप दोनों को आपस में जोड़ लीजिए, जब जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दस हज़ार आठ सौ रुपया आपका टोटल रुपया होगा। यानी राम जो होगा दस हज़ार आठ सौ रुपया मोहन को टोटल वापस करेगा दो महीने के बाद। ठीक है, इस प्रकार आप किसी भी सवाल को लगा सकते हैं और समझ सकते हैं कि आपको कितना ब्याज देना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स, बैंक का समझते हैं। यहाँ पे नाम यही ले लेते हैं कि राम, ठीक है, यहाँ पे ले लेते हैं बैंक। देखिए राम गया बैंक में, बैंक में गया और कहा कि भाई हमको कितना रुपया चाहिए, हमको मान लीजिए कि बीस हज़ार रुपया, यानी कि बीस हज़ार रुपया, यानी कि राम गया बैंक में, बैंक में से बीस हज़ार रुपया उधार लिया। तो बैंक कहा कि ठीक है हम बीस हज़ार रुपया आपको देंगे, ठीक है, लेकिन हमको पाँच प्रतिशत की दर से, ठीक है, पाँच प्रतिशत की दर से हम ब्याज आपसे लेंगे। तो राम तैयार हो गया और बैंक राम से पूछा कि भाई कितने सालों के लिए चाहिए, तो ये बोला कि हमको तीन वर्ष के लिए लीजिए। कितने वर्ष के लिए? तीन वर्ष के लिए चाहिए। तो राम तैयार हो गया भाई, इसलिए कि राम को ज़रूरत है बीस हज़ार रुपये की उस समय, ठीक है। तो राम क्या करेगा कि अब टोटल तीन वर्षों के बाद बैंक को कितना रुपया वापस करेगा, कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पहले तो ब्याज निकालेंगे। ब्याज निकाल लीजिए, ब्याज कैसे निकालेंगे, देखिए आप कितना रुपया वापस लिए हैं, बीस हज़ार, तो बीस हज़ार यहाँ पे लिखेंगे। इसमें आप दर का गुणा कर लीजिए, कितना लिया है दर, पाँच प्रतिशत के दर से बैंक आप पे चार्ज लगाया है। फिर इसके बाद कितने वर्ष के लिए लिया गया है, तीन वर्ष के लिए, और बटा के कितना कर लेंगे यहाँ पे सौ कर लेंगे। इसको देखिए आप कटा लीजिए, एक जीरो से एक जीरो कटा, एक जीरो से एक जीरो कटा, देखिए पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह दुना के तीस, तीस ये हुआ, एक दो, दो के जीरो ये, यानी कि आपका तीन हज़ार रुपया क्या हो जाएगा, ब्याज होगा। तो फ्रेंड्स जो राम है बैंक को तीन वर्ष के बाद कितना रुपया वापस करेगा, तो देखिए बीस हज़ार रुपया तो ये देना ही पड़ेगा, साथ में तीन हज़ार रुपया और एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो टोटल रुपया निकाल लीजिए, यानी कि राम कितना रुपया वापस करेंगे, यहाँ राम लिख लीजिए, और यहाँ पे कितना है बीस हज़ार, तो बीस हज़ार रुपया यहाँ पे लिखिए। फिर इसके बाद कितना वापस करेगा, तीन हज़ार, तो तीन हज़ार और लिख लीजिए। इसको जोड़ेंगे आप तो जोड़ लीजिए, देखिए एक जीरो एक जीरो एक जीरो तीन तेईस, यानी कि टोटल कितना रुपया हो गया फ्रेंड्स, तेईस सौ तेईस हज़ार रुपया। यानी कि राम जो है बैंक को कितना वापस करेगा तीन वर्षों के बाद, तो वापस करेगा तेईस हज़ार रुपया। यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, जोड़ लेंगे आप उसको तेईस हज़ार रुपया। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप किसी भी या गांव में उधार ले रहे हैं या बैंक में उधार ले रहे हैं, दोनों विधियों से आप निकाल के निकाल सकते हैं कि साधारण ब्याज यानी कि टोटल रुपया कितना देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।